जागते तो आप रोज हैं, अब जागो अपनी सेहत के लिए। जिंदगी की रेस में भागते तो रोज हैं, अब दौड़ो अपने लिए, क्योंकि फिट रहेगा इंडिया तभी तो हिट रहेगा इंडिया। देखिए द एच डी न्यूज की खास पेशकश, आपकी सेहत आपका डॉक्टर, हर बुधवार सुबह आठ बजे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं द न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ Divya Singh. The H D news की इस खास पेशकश आपका डॉक्टर आपकी सेहत में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज जिस विषय में हम चर्चा करने वाले हैं वो दांतों से जुड़ी समस्याओं के बारे में है। आपको बता दें, इस विषय पे चर्चा करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं दंत रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आशुतोष त्रिवेदी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते, नमस्कार। और आपका भी स्वागत है इस प्रोग्राम में जो दांतों के विषय पे है। दांतों से संबंधित बीमारियों के बारे में हम लोग बात करेंगे और उनके लक्षण जानेंगे, उनके उपचार जानेंगे और इस माध्यम से, आपके टीवी के माध्यम से लोगों को इस बारे में जानकारी भी होगी, क्योंकि बहुत सारी बीमारियां बिना जानकारी, बिना इलाज के अभाव में बढ़ जाती हैं।
जी। सबसे पहले तो सर जानना चाहेंगे कि दांतों से जुड़ी समस्याएं किस-किस तरह की होती हैं, क्योंकि बहुत सारी समस्याएं होती हैं दांतों से जुड़ी।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, दांतों की जहाँ तक बात आती है तो एक बात गौर करने वाली है कि दांत हमारी ज़िंदगी में तीन बार आते हैं।
जी। जी।
एक बार हमारे जो दूध के दांत होते हैं, जिन्हें हम लोग डेसिडुअस टीथ कहते हैं, उनमें कुछ बीमारियां होती हैं। फिर वो जब दूध के दांत खत्म होते हैं तो परमानेंट दांत जो आते हैं उनमें दांतों की बीमारी होती है। और एक और बीमारी जो है वो है परमानेंट दांत जाने के बाद दांतों का ना होना।
जी।
आज के दिनों में देखा गया है कि बहुत सारे लोग बहुत सारे दांतों के बिना भी अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता है कि जो दांत निकाला गया है उसको रिप्लेस कराना कितना ज़रूरी होता है।
जी।
तो एक ही सब्जेक्ट है दांत, लेकिन वो तीन अलग-अलग स्टेजेस में आदमी को आता है और तीन अलग-अलग स्टेजों में प्रॉब्लम हो सकती है।
सर, आपने तो स्टेज बता दिया कि तीन बार दांत आते हैं, लेकिन हमने आपसे सबसे पहला सवाल यही किया कि दांतों से जुड़ी समस्याएं किस-किस तरह की होती हैं?
बिल्कुल, सब दांतों को अगर हम लेते हैं तो दांत अपने आप में एक संपूर्ण संरचना नहीं है, क्योंकि दांतों के साथ उसके मसूड़े, उसकी हड्डियां दोनों होती हैं।
जी।
तो पहले हम अगर अब दांतों की बात करते हैं तो सबसे कॉमन जो प्रॉब्लम है, समस्या है, वो है दांतों में कैविटीज़ का होना, जिसको कि हम लोग दांतों में खड्डे बोलते हैं आम भाषा में।
समस्या है। जी। जी।
जब दांतों के ऊपर बैक्टीरिया का अटैक होता है, जो भी माने फूड पार्टिकल्स है वो दांतों के ऊपर रह जाते हैं और उनमें जब बैक्टीरियल अटैक होता है तो एसिडिक के कारण धीरे-धीरे दांतों का क्षय होता है और दांतों की संरचना में छेद हो जाता है और वो बढ़ते-बढ़ते दांतों की नस तक पहुंच जाता है।
जी।
तो सबसे पहले जो आम बीमारी वो है दांतों में कैविटी का होना।
जी।
तो कैविटीज़ का इलाज क्या है और उसको किस तरह से आप लोग उसको ट्रीटमेंट देते हैं?
बिल्कुल, दांतों में जो कैविटीज़ होती है तो एक चीज़ यहाँ जानने वाली बात है कि दांतों का जो एनामल होता है वो एक बार अगर जाता है तो दोबारा नहीं आता है, तो उसे हम लोग को रोकना बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो दांतों में बहुत तरह की फिलिंग्स आजकल चली हुई हैं। पहले हम लोग चांदी भरते थे दांतों के ऊपर, जिसे आम भाषा में चांदी बोलते थे, ऐसे वो सिल्वर एमलगम होता था।
जी। जी।
लेकिन आज के दिनों में सिल्वर को लोग और एमलगम को अवॉइड करते हैं क्योंकि मरकरी पॉइजनिंग के कारण।
जी।
तो अब हम लोग ने रेजिन फिलिंग मटेरियल्स डेवलप हुए हैं, बहुत सारे दांतों के रंग से मिलता जुलता है, क्योंकि चांदी जो पहले होता था वो काला दिखता था और आज के इस कॉस्मेटिक के युग में लोग नहीं चाहते हैं कि अपने दांतों में किसी तरह का काला, माने फिलिंग के बावजूद भी वो काला दिखता है।
जी। जी।
तो दांतों के रंग का मिलता जुलता फिलिंग मटेरियल्स आता है जो हम लोग दांतों पे लगाते हैं।
लोग यही सोचते हैं ना सर कि अगर हम दांत लगवा भी रहे हैं तो किसी को पता ना चले कि हाँ हमने दांत लगवाया है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। तो दांतों में कैविटीज़ है तो कैविटीज़ को अगर हटा रहे हैं तो फिर अगर हम ब्लैक फिलिंग से फिल कर रहे हैं तो वो वापस काला दिखता है।
जी।
तो आजकल दांतों के रंग का काफ़ी अच्छे क्वालिटीज़ की फिलिंग मटेरियल्स आती हैं। सिरामिक बेस्ड फिलिंग मटेरियल्स है जो बिल्कुल दांतों के रंग से मिलता जुलता भी है और काफ़ी हाईली पॉलिश्ड भी होता है, जिससे कि कारण दांतों का जो संरचना है वो बिल्कुल वापस नॉर्मल हो जाती है।
सर अगला सवाल, क्योंकि ज़्यादातर देखा जाता है आजकल एक्सीडेंट से जुड़ी बहुत सारी घटनाएँ होती हैं, तो कभी-कभार ऐसा होता है कि एक्सीडेंट में जबड़े जो है वो पूरी तरह से ख़राब हो जाते हैं, टूट जाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जब ज़्यादा भयंकर एक्सीडेंट होता है तो उसका इलाज क्या है, उसका ट्रीटमेंट किस तरह से आप?
बिल्कुल। बिल्कुल आपने बहुत अच्छा सवाल किया और यहाँ पर मैं लोगों को ये बात कहना चाहूँगा कि जो लोग मोटरसाइकिल या स्कूटर ड्राइव करते हैं, हमने देखा है कि मैक्सिमम जो एक्सीडेंट हो रहा है वो इसलिए हो रहा है कि वो लोग हेलमेट नहीं पहनते हैं।
जी। जी। जी।
तो आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि जब भी आप गाड़ी चलाएं हेलमेट ज़रूर पहनें, क्योंकि हेलमेट से आपकी जान बचती है और आपके परिवार के जो लोग हैं, जो आप पर आश्रित हैं, उनको एक बड़ा सहयोग मिलता है। और हेलमेट होने से क्या होता है कि आपके जबड़े सुरक्षित रहते हैं, क्योंकि एक्सीडेंट जब होती है तो सर और जबड़ों में ही सबसे ज़्यादा चोट लगती है और अगर जबड़ा टूटता है तो उसका इलाज भी बहुत कॉम्प्लेक्स होता है।
जी।
और हम क्यों इलाज में पड़े जब हमें एक छोटी सी सावधानी अगर हम बरतते हैं तो इस एक्सीडेंट से बच सकते हैं। और जबड़े टूटने की जो लोगों को, लोगों में जो एक्सीडेंट के कारण जो जबड़े टूट रहे हैं उसको बचाने की बहुत सारी विधि है।
ऑपरेशन भी।
ऑपरेशन से हम लोग उस जबड़े को सेट करते हैं, दांतों को एक साथ बांध दिया जाता है जिससे कि जबड़े की जो पोजीशन है वो बिल्कुल सही हो जाती है।
जी।
और आजकल बोन प्लेटिंग सिस्टम आया हुआ है जिसके कारण जबड़ों में स्क्रू लगा देते हैं और वो जबड़े यथावत अपने जैसे हो जाते हैं। उसमें कोई बहुत
दांतों की समस्याएं तो बहुत होती हैं सर, जैसा कि हमने एक्सीडेंट से रिलेटेड जबड़े पे चोट लगने की भी बातें की और कैविटीज से जो प्रॉब्लम होती है उसकी भी बातें की, लेकिन समय रहते इसका इलाज कराना कितना महत्वपूर्ण?
बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है। समय रहते किसी भी चीज़ का, चाहे कोई भी बीमारी हो, अगर आप समय रहते इलाज करवाते हैं तो आप बहुत सारी परेशानियों से बचते हैं, चाहे वो मानसिक, चाहे आर्थिक, चाहे सामाजिक। अगर आप दांतों में कैविटी है, अगर आप उस समय उसको नज़रअंदाज करते हैं तो जो फिलिंग मटेरियल सौ से पाँच सौ रुपये के बीच में भर सकते हैं, वो आपके नेग्लेक्शन के कारण वो रूट कैनाल में चला जाता है। और रूट कैनाल की जो कॉस्ट है फाइव थाउजेंड से ले फाइव हंड्रेड से लेकर फाइव थाउजेंड के बीच तक होती है। तो आपकी एक छोटी सी अनदेखी करने की जो आदत है आपको वापस खर्चे में भी डालती है, परेशानी में भी डालती है, महँगी पड़ जाती है।
बहुत महँगी पड़ जाती
तो पहला तो है कि दांतों में कैविटी ना हो, ये अपने आप को इंश्योर कर लें कि हमारे दांतों में किसी तरह की कोई कैविटी ना हो, और अगर कैविटीज़ होती है तो उसको डेंटिस्ट के पास जाके तुरंत भरवा लें। हमारे यहाँ डॉक्टर्स के पास उसी टाइम लोग जाते हैं जिस समय कोई बीमारी डेवलप होती है, और अगर डॉक्टर ये कहता है कि अब चेकअप के बाद कि नहीं आपको कोई बीमारी नहीं है, तो हमें लगता है कि मेरा पैसा बर्बाद हो गया।
जी। जी।
तो ये धारणा को मन से हटाना बहुत ज़रूरी है। और डेंटिस्ट के पास जैसे आप मंदिर जाते हैं रेगुलर, जैसे आप हॉलीडे पैकेज में जाते हैं, उसी तरह से अपने डेंटिस्ट हो चाहे डॉक्टर्स के पास साल में एक बार ज़रूर जाना चाहिए कि प्रॉब्लम अगर छोटी है तो उसका इलाज भी छोटा होगा, लेकिन प्रॉब्लम अगर बड़ी हो जाती है तो उसका इलाज बड़ा होता है।
ट्रीटमेंट
तो लोग ये कहते हैं कि इलाज बहुत खर्चीला है। खर्चीला इलाज नहीं होता है, खर्चीला आपको आपका जो नेग्लेक्ट करने की जो आदत है वो उसको खर्चीला बनाती है।
सबसे ज़्यादा पेशेंट जानना चाहेंगे कि किस तरह के पेशेंट आपके पास आ रहे हैं सबसे ज़्यादा अभी की डेट?
देखिए, अभी के डेट में सबसे ज़्यादा पेशेंट्स आते हैं जिन्हें मुंह में दांत नहीं होता है।
जी।
कुछ लोगों को एक दांत नहीं है, कुछ लोगों को दो दांत नहीं है, लेकिन एक दो दांत न होने से उनके खाने पीने की जो क्रिया है उसमें कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, इसलिए लोग उसको नेग्लेक्ट करते हैं। लेकिन कुछ समय के बाद वो खाली जगह पूरे दांतों में धीरे धीरे फैलने लगता है और दांतों के बीच कैविटीज़ होना शुरू होता है। तो दांतों को रिप्लेस कराना बहुत ज़रूरी है। और आज के दिन में बहुत सारे ऐसे मेथड हो गए हैं दांतों को फिक्स दांत लगाने के लिए, चाहे हम दांतों का सपोर्ट लेके ब्रिज कर सकते हैं या जबड़े में स्क्रू लगा के दांत लगा सकते हैं जिन्हें हम इम्प्लांट्स बोलते हैं, या हम खोलने पहनने वाला एक डेंचर पहन सकते हैं। तरीका बहुत सारा है, लेकिन दांतों को रिप्लेस ज़रूर कराना चाहिए।
दांत से जुड़ी एक और समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है, जैसा कि आपको भी आपके भी सामने आती होगी ऐसी केसेस, दांत का टेढ़ा होना।
बिल्कुल, बहुत सारे बच्चे बच्चियाँ, लड़के लड़के हों या कॉलेज गोइंग हैं, वो लोग के दांतों में काफ़ी आप देखेंगे कि बहुत सारा टेढ़ा मेढ़ा होता है।
जी।
तो टेढ़ा मेढ़ा होना कॉस्मेटिक प्रॉब्लम तो है ही, साथ में दांतों की जो हेल्थ होती है उस पर असर करता है, क्योंकि टेढ़ा मेढ़ा दांतों पे खाना ज़्यादा चिपकता है, उसको साफ़ रखना मुश्किल होता है और आपके जबड़े और दांतों की जो गम्स है उसका नुकसान बहुत होता है। तो दांतों को सीधा कराना आपके पर्सनालिटी के लिए भी अच्छा है और दांतों के स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है।
तो ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट्स होता है जिसमें हम लोग दांतों में क्लिप लगाते हैं और उससे वो दांत बिल्कुल सीधा हो जाता है और पेशेंट का जो कॉन्फिडेंस है वो वापस आ जाता है।
सर सर जाते जाते हम कहना चाहेंगे आपसे कि आप उन दर्शकों के लिए, उन पेशेंट के लिए क्या संदेश देना चाहिएगा जो दांतों से जुड़ी समस्याओं से परेशान?
बिल्कुल, मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि अपने दांतों और अपने मुस्कान का ख्याल रखें। और जैसे अभी ह्यूमन चेन बनने वाला है, जो हमारे मुख्यमंत्री जी, जो नीतीश कुमार जी एक मानव श्रृंखला बना रहे हैं, तो दांतों की भी श्रृंखला होती है, उस श्रृंखला को कहीं से ब्रेक नहीं होने देना है। तो चाहे मानव श्रृंखला की बात हो, चाहे दांतों की श्रृंखला की बात हो, दोनों में कहीं से ब्रेक नहीं होना है, क्योंकि दोनों समाज के लिए ज़रूरी है। आपका स्वास्थ्य आपके लिए ज़रूरी है और मानव श्रृंखला बना के एक समाज में एक संदेश देना कि हम एक हैं, ये भी बहुत बड़ी बात है।
जी हाँ, तो आपने जाना कि किस-किस तरह से जुड़ी दांतों की समस्याएं होती हैं, उनका समाधान क्या है। और कहा जाता है कि दांत अगर अच्छा हो तो हमारी स्माइल भी और अच्छी हो जाती है। फिलहाल the HD news में इतना ही, आप बने रहिए the HD news के साथ।